नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Indianautosblog channel पे। और आज हम चला रहे हैं Benelli Leoncino 500। So first of all इस रिव्यू की शुरुआत हम करते हैं सबसे अच्छी चीज़ से, वो है इसका साउंड ट्रैक। देखिए, आपको इसकी आवाज़ सुन के तो लगेगा कि ये 3 या 4 सिलेंडर मोटरसाइकिल है, but you will be mistaken for thinking so, because ये सिर्फ एक 500 सीसी का पैरेलल ट्विन इंजन है। बट उसके अकॉर्डिंग इसकी साउंड जो है काफ़ी ब्रिलियंट है, क्योंकि मैंने तो अपने लाइफ टाइम में इतनी स्मूथ आवाज़ जो है वो आज तक किसी भी पैरेलल ट्विन इंजन से नहीं सुनी। तो चलिए करते हैं आज के रिव्यू की शुरुआत। फर्स्ट ऑफ ऑल देख सकते हैं कि ये एक नियो रेट्रो मोटरसाइकिल है। कई लोग इसे स्क्रैम्बलर की रेंज में प्लेस करना पसंद करेंगे, but as you can see ना ही इसके ट्रैवल सस्पेंशन ट्रैवल इतना लंबा है, ना ही इसके रोड ऑफ रोड टायर्स हैं, ना ही इसकी सीट हाइट बहुत ऊंची है। तो उसके अकॉर्डिंगली ये नियो रेट्रो की सेगमेंट में प्लेस होती है ये मोटरसाइकिल। लुक्स के मामले में अगर हम बात करें तो आगे इसे मिलता है एक एकदम राउंड सर्कुलर शेप का हेडलैम्प। लाइटिंग जो है वो फुल LED है, आपको अभी टर्न ऑन करके दिखाते हैं। तो देखिए, ये आपको LED strip यहाँ पे मिलती है, काफ़ी ब्यूटीफुल तरीके से दिया गया है। LED strip के बीच में ही यहाँ पे आपको लाइटिंग मिलती है। इंडिकेटर जो हैं ये भी फुल LED हैं। इसी के साथ आपको बैक लाइट भी दिखा देते हैं साथ ही साथ। ये देखिए, रेक्टेंगुलर शेप की बिल्कुल लीनियर एक स्ट्रिप आपको मिलती है। बहुत ही प्यारा है, बहुत ही सुंदर डिज़ाइन है, काफ़ी ढंग से काफ़ी अच्छे तरीके से इसे डिज़ाइन किया गया है। आगे मिलता है आपको एक सर्कुलर हेडलैम्प, 50 mm के बीफी USD front forks, 320 mm के डिस्क ब्रेक्स, 120 mm का फ्रंट सेक्शन टायर, फ्यूल टैंक जो है वो काफ़ी सर्कुलर तरीके से सीट के अंदर जेल इन हो रहा है। फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की अगर हम बात करें तो 12.7 लीटर्स की इसकी कैपेसिटी है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी, और 2 लीटर्स जो है ये रिजर्व फ्यूल यूज़ करती है। सीटिंग काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ढंग से नाइसली पैडेड है, स्पेशली रियर पिलन के लिए। रियर पिलन कंफर्ट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ढंग से पैडेड भी है। पीछे के टायर्स की बात करें तो पीछे आपको इंटरेस्टिंगली एक 160 mm का टायर पीछे मिलता है। ग्रिप्स की अगर हम बात करें तो ऑन रोड ग्रिप जो है इन टायर्स की बहुत अच्छी है, बहुत ही उम्दा ग्रिप है। आपको चलाने में बिल्कुल लगेगा कि गाड़ी जो है वो चिपक के चल रही है। रोड यूसेज के हिसाब से काफ़ी कंफर्टेबल, काफ़ी अच्छी गाड़ी है। एवरीडे यूसेज के हिसाब से बिल्कुल आप इसे चला सकते हैं। Now getting into the details, as you can see इसे मिलता है ट्यूबुलर ट्रेलिस फ्रेम, जो कि इंजन जो है इसका स्ट्रेस मेंबर है इस फ्रेम का। आगे आपको रेडिएटर मिलता है। एग्जॉस्ट जो चैम्बर है वो ट्विन इसके एग्जॉस्ट जो है वो यहाँ से 2x1x2 configuration में बाहर निकलते हैं। आगे से दो एग्जॉस्ट आ रहे हैं, बीच में कैटकॉन है, पीछे एग्जॉस्ट इंटू 2 कॉन्फ़िगरेशन में निकल रहा है। दोनों एग्जॉस्ट वेल्व्स जैसे कि आप देख सकते हैं ये दोनों फंक्शनल हैं। अगर हम इसके इंजन की बात करें तो 500 cc parallel twin इसे इंजन मिलता है। 47.5 PS of maximum power deliver करता है 8500 RPM पे और 46 Nm of peak torque deliver करता है 6000 RPM पे। तो जो इंजन जो है वो 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स के साथ आता है और चेन डिलीवरी जो है इसे मिलती है। चेन के थ्रू ये power to the rear wheel ये डिलीवर करता है। परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें तो जो ये इंजन है काफ़ी स्मूथ है। लो रेंज के अंदर काफ़ी अच्छी पावर जो है ये डिलीवर करता है। मिड रेंज भी इसका काफ़ी अच्छा है। हायर रेंज पे आते आते थोड़ा this bike starts to loses its steam, but at the same time आपको ये बाइक रोड पे चलानी है, आपको ट्रैक यूसेज के लिए ये बाइक नहीं चलानी है। तो इन that way काफ़ी अच्छा इंजन है, सिटी यूसेज के हिसाब से बहुत ही अच्छा है, स्मूथ है और this is the kind of engine which you will enjoy riding every day. But at the same time जैसे जैसे आप थ्रॉटल अपना ट्विस्ट करते हो थोड़ी सी जो है वाइब्रेशंस हैंडल बार में ज़रूर आती हैं। फुट पेग्स में नहीं है, ना ही बॉडी पैनल्स में है। थोड़ी सी फुट वाइब्रेशन जो है वो इसके हैंडल बार के अंदर बिल्कुल आपको महसूस होंगी। कंफर्ट की बात करें तो जैसा आप देख सकते हैं सीट हाइट इसकी 785 mm है, काफ़ी सही सीट हाइट है। अप टू 5'10 लोगों के लिए काफ़ी सही है, 5'10 से नीचे लोगों के लिए भी बहुत सही होगी, 6 के लिए भी ऑलमोस्ट फिट होगी, बट 6 के ऊपर जो है थोड़ी सी थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है लंबे लोगों को, but at the same time 785 mm of seat height is perfect for average height of people like us. तो अब इसके करते हैं इसकी ब्रेकिंग की बात। आगे इसे मिलता है 320 mm ऑफ डिस्क ब्रेक, पीछे मिलता है 240 mm of disc brake. Braking दोनों में अच्छी है, ABS के साथ ये मोटरसाइकिल आती है, ड्यूल चैनल ABS है। But at the same time bike जो है आपको फील होगा कि ये बाइक जो ब्रेक्स में थोड़ी सी ज़्यादा बाइक ये यूज़ कर सकते हैं। ABS intrusion भी एट the same time थोड़ा सा ज़्यादा है, आपको लगता है कि ब्रेक लीवर दबाते ही ABS is working, सो वो नहीं होना चाहिए बाइक्स में। But at the same time braking सही है, ABS intrusion थोड़ा सा आपको ज़्यादा महसूस हो सकता है। So at the end of the review मैं तीन बातें जो हैं वो पॉइंट आउट करना चाहूँगा जो मुझे नहीं पसंद आई। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप if you take a closer look, जो बिल्ड क्वालिटी है या फिर थोड़े जो वायर्स जो हैं वो इधर उधर से अगर आप देख सकते हैं, the jumping out of the motorcycle. थोड़ा आपको डिटेल्स में अगर हम दिखाते हैं तो जैसे आप देख सकते हैं, there is something which is hanging on here, is something which is coming out from this side. देखा जाए तो if you are spending money like this, like on a motorcycle such which is so premium, at the same time I would like to point out that this motorcycle is priced at around 4.8 lakh ex showroom. So if you're investing that kind of money, so maybe yes, आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मोटरसाइकिल थोड़ी ज़्यादा प्रीमियम आपको फील करे, थोड़ी ज़्यादा जो है इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी हो। But at the same time is decent, nothing very bad, but yeah nothing too premium at the same time. तो ये जो थी इसकी फर्स्ट थिंग थी। सेकंड चीज़ है इसकी ब्रेकिंग के टाइम पे maybe ABS intrusion is too much. Third जो है इसका डिस्प्ले पैनल की अगर हम बात करें तो जैसा आप देख सकते हैं फुली डिजिटल आपको पैनल मिलता है। सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर बहुत ही ढंग के फॉर्मेट से डिस्प्लेड है। फ्यूल टैंक है यहाँ पे, फ्यूल टैंक का लेवल है यहाँ पे, एम्बिएंट टेम्परेचर है, ऑयल टेम्परेचर है, टाइम है, रेव रेंज है, and this is the average speed that you are doing along with this odometer. But at the same time जैसा आप देख सकते हैं बहुत ही एवरेज मीटर कंसोल है। मे बी दूसरी motorcycles which are priced at the in the same range, maybe some of the motorcycles have better meter console. So ये तो हुई तीन चीज़ें जो मैं चाहूँगा इस मोटरसाइकिल में इम्प्रूव हो सकती हैं। बाकी सारी तीन चीज़ें जो मुझे बहुत बेहद पसंद आई है वो है इसकी फर्स्ट ऑफ ऑल इसका engine. It's gem of an engine जिसमें लो एंड में बहुत अच्छा टॉर्क जो है वो किक इन होता है। सिटी राइड के हिसाब से बहुत ही प्यारा, बहुत ही स्मूथ है, स्मूथ पावर डिलीवरी है।
उसके हिसाब से ये मोटरसाइकिल बिल्कुल परफेक्ट है। सेकंड चीज़ जो है जो मुझे बेहद पसंद आई है वो है इसकी साउंड। पैरेलल टू एन इंजन के हिसाब से ये साउंड बिल्कुल 3 या 4 सिलेंडर की तरह करता है, जो कि बिल्कुल मुझे पता है, मुझे I am pretty sure that all of you viewers would love about this motorcycle. जो इसकी साउंड है, साउंड के नाम पे इसे एक और बार आपको सुना दिया जाए इसका साउंड कैसा है। So this is the second thing which I totally loved about the Benelli Leoncino 500. ऐसी ये मोटरसाइकिल साउंड करती है। थर्ड थिंग जिसकी अगर हम बात करें तो वो है इसकी हैंडलिंग। मोटरसाइकिल जो है वो काफ़ी लाइट फील होती है इन the city rides. आप जिग जैग करके आप आराम से ट्रैफिक में चला सकते हो, left to right, right to left. बहुत अच्छी हैंडलिंग है इसकी, बहुत ही लाइट फील होती है। सो उसके अकॉर्डिंग भी Benelli Leoncino 500 is a pretty perfect motorcycle to ride in everyday conditions. So guys, with all these points I'm concluding my video. I hope that you all guys loved this motorcycle, you loved this video, and if you did the same, please hit us in the comment section below. Do not forget to hit like, subscribe and share this video. That's all in the show today. Thanks for watching. Ride safe.